नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel MD smart classes में। दोस्तों, आज प्रयोगशाला सहायक परीक्षा lab assistant का पेपर हुआ। इस वीडियो में lab assistant पेपर के प्रश्न पत्र को हल किया गया है। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। पहला क्वेश्चन है, सही युग्म सुमेलित कीजिए। तो इसमें दिया गया है जसनाथ जी, शीतला माता, जाम्भोजी, जीण माता। तो जसनाथ जी का जो स्थान है वो है कतियासर बीकानेर, शीतला माता का स्थान है जो चाकसू, जाम्भोजी का मुकाम और जीण माता का रेवासा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के कौन से क्षेत्र में चैत्र शुक्ल पाँच को गुलाबी गणगौर बनाई जाती है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए नाथद्वारा में। तीसरा क्वेश्चन है, संत पीर शाह अली और तुकनगीर ने 400 साल पहले मेवाड़ में किस ख्याल की रचना की थी? तो इसका राइट आंसर होगा तुर्रा कलंगी ख्याल, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा इसका। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक राजस्थान का मंदिर सही सुमिलित है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी करणी माता का मंदिर देशनोक, ये सही सुमिलित है। एकलिंग जी का मंदिर है जो उदयपुर में है, सूर्य मंदिर चित्तौड़गढ़ में, दिलवाड़ा का मंदिर माउंट आबू में स्थित है। पांचवा क्वेश्चन है, राजस्थान में अजमेर के विलय के समय वहां का मुख्यमंत्री कौन था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी हीरालाल शास्त्री। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन कोटा में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेता थे? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी जयदयाल और मेहराब खां, दोनों अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के नेता थे कोटा में। क्वेश्चन नंबर सात, वीर वीर सतसई, वल्लभ दिलास और राम रंजाट के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी सूर्यमल मिश्रण इसके लेखक थे। बागोर भीलवाड़ा जिले की किस नदी के तट पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा कोठारी। बागोर सभ्यता है जो कोठारी नदी के तट पर स्थित है। अगला क्वेश्चन, मेनाल में सुहेश्वर शिव मंदिर का निर्माण किस चौहान शासक ने कराया था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी पृथ्वीराज द्वितीय ने। क्वेश्चन नंबर दस, निम्न में से कौन सा मंडोर के प्रतिहारों के इतिहास की जानकारी देता है? कौन सा अभिलेख मंडोर के प्रतिहारों के इतिहास की जानकारी देता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी गठियाला अभिलेख। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन से शासक ने अकबर से वैवाहिक संबंध स्थापित नहीं किए? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी रणथंभौर के राव सुरजन हाड़ाणी ने अकबर से वैवाहिक संबंध स्थापित नहीं किए। क्वेश्चन नंबर बारह, हवा महल की पहली मंजिल का नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी हवा मंदिर पहली मंजिल का नाम है।
दोस्तों आप MD smart classes YouTube channel देख रहे हैं, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगला क्वेश्चन, अफीम से संबंधित रॉयल कमीशन निम्न में से किस वर्ष राजस्थान में आया था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अट्ठारह सौ तिरानवे ईस्वी में वो भारत आया था। क्वेश्चन नंबर चौदह, बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राम नारायण चौधरी ने बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भगत आंदोलन किसके द्वारा प्रारंभ किया गया? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी गुरु गोविंद गिरी के द्वारा भगत आंदोलन प्रारंभ किया गया। क्वेश्चन नंबर सोलह, मत्स्य संघ का कौन सा राज्य जनता के बहुमत के आधार पर उत्तर प्रदेश के साथ विलीनीकरण के लिए तैयार हो गया था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी धौलपुर उत्तर प्रदेश के साथ मिलने के लिए तैयार हो गया था। क्वेश्चन नंबर सत्रह, मई उन्नीस सौ सैंतालीस में कालीबाई अपने अध्यापक को मुक्त करने के लिए दौरान पुलिस की गोलियों द्वारा भून दी गई, वह किस जिले में थी? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी डूंगरपुर जिले में। क्वेश्चन नंबर अठारह, स्वतंत्रता राजस्थान में स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान गिरफ्तार होने वाली राजस्थान की पहली महिला कौन थी? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अंजना देवी चौधरी पहली महिला थी जो स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान गिरफ्तार हुई थी। राजस्थान के किस गढ़ को धाराधार गढ़ के नाम से भी जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर रहेगा चौमुहा गढ़। चौमू के किले को चौमुहा गढ़ भी कहा जाता है और धाराधार गढ़ भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बीस, चांद बावड़ी कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर है आभानेरी दौसा में चांद बावड़ी स्थित है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, राजस्थान के किस संत और रामानंद के शिष्य ने अपने राज्य को त्याग कर गुरु मंडली में सम्मिलित हो गए थे, यानी कि राजपाट छोड़कर और गुरु सेवा में लगे थे, तो वो था संत पीपाजी, जो कि वो शामिल हो गए थे। क्वेश्चन नंबर बाईस, लोक देवता गोगाजी के थान सामान्यतः किस पेड़ के नीचे पाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए खेजड़ी के पेड़ के नीचे गोगा जी के स्थान पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस, कुदरत सिंह को किस हस्तकला में महारत के लिए पद्मश्री से अलंकृत किया गया? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी मीनाकारी कला के लिए। क्वेश्चन नंबर चौबीस, मोहम्मद शाह और साहिब राम किस राजस्थानी चित्रकला शैली के प्रसिद्ध चित्रकार थे? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए जयपुर। अगला क्वेश्चन, दादू और उनके शिष्यों की रचनाएं अधिकतर किस भाषा में पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी ढूंढाड़ी भाषा में पाई जाती है। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब करें। अगला क्वेश्चन, State of forest report state of forest report 2017 के अनुसार राजस्थान राज्य के पंजीकृत वन क्षेत्र का निम्नांकित में से कौन सा प्रतिशत अंश आरक्षित श्रेणी के अंतर्गत आता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए अड़तीस पॉइंट ग्यारह प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, शेरगढ़ वन्य जीव क्षेत्र निम्न में से किस जिले में स्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए बारह जिले में स्थित है शेरगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, आदिवासियों के हरे सोने के नाम से जाने जाने वाला वृक्ष कौन सा है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी बांस को आदिवासियों के हरे सोने के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर उनतीस, ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए सोलह सितंबर को ओजोन दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर तीस, निम्नांकित में से कौन सा एक ब्लू बेबी सिंड्रोम से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए नाइट्रेट से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर इकतीस, राजस्थान में थार मरुस्थल से प्रभावित क्षेत्रफल व जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी क्षेत्रफल इकसठ प्रतिशत होता है और जनसंख्या है चालीस प्रतिशत। अगला क्वेश्चन, राजस्थानी ऊंट का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा option A Camelus dromedarius. Question number तैंतीस, स्थिर स्थिरता के साथ विकास और आत्मनिर्भरता किस योजना का लक्ष्य है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी चतुर्थ पंचवर्षीय योजना। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना स्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी डूंगरपुर जिले में स्थित है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, निम्नलिखित में से कौन हनुमानगढ़ व चूरू जिलों के लिए जल का स्रोत है? तो इसका राइट आंसर होगा option C Chaudhary Kumbharam lift नहर। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, निम्नलिखित में से राष्ट्रीय राजमार्गों में से कौन सा एक राजस्थान में अजमेर को बीकानेर से जोड़ता है? तो इसका राइट आंसर होगा option A N H eighty nine, जो कि अजमेर को बीकानेर से जोड़ता है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, निम्नलिखित में से किस खनिज के उत्पादन में राजस्थान भारत में पहला स्थान है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए फेल्सपार में राजस्थान भारत का पहला स्थान है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी डूंगरपुर, जिसमें बाणगंगा मोरेल ये दोनों नदियां नहीं बहती हैं। बाणगंगा नदी बहती है जयपुर जिले में। क्वेश्चन नंबर उनचालीस, कोपेन वर्गीकरण के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा डूंगरपुर जिले के लिए है? तो इसका राइट आंसर होगा option A A W Dungarpur जिले के लिए है।
क्वेश्चन नंबर चालीस, राजस्थान में निम्नलिखित में से किस जिले में वार्षिक वर्षा में अधिकतम विषमता पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, बाड़मेर जिले में सबसे अधिक वार्षिक वर्षा में विषमता पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, राजस्थान के सर्वाधिक क्षेत्र पर निम्नलिखित में से कौन सी मृदा पाई जाती है? सर्वाधिक क्षेत्र पर पाई जाने वाली मृदा है ऑप्शन ए एरिडोसोल्स और वह एंटीसोल्स। क्वेश्चन नंबर बयालीस, आर्थिक समीक्षा 2017-18 के अनुसार राजस्थान में राष्ट्रीय बागवानी मिशन के लिए चयनित जिलों की संख्या कितनी है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी 24 जिलों की संख्या है राष्ट्रीय बागवानी मिशन के लिए चयनित किए गए जिले। क्वेश्चन नंबर तियालीस, निम्नलिखित में से कौन सी नदी कामधेनु नदी भी कहलाती है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी बाणगंगा नदी को कामधेनु नदी भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, निम्नलिखित जिलों में से कौन सा एक राजस्थान में गन्ने का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी गंगानगर जिला राजस्थान में सर्वाधिक गंगा गन्ने का उत्पादन करता है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, रेड क्लिफ रेखा का राजस्थान में विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए हिंदूमल कोट गंगानगर से लेकर बाखासर बाड़मेर तक रेड क्लिफ रेखा का विस्तार है, जिसकी लंबाई 1070 किलोमीटर है। क्वेश्चन नंबर छियालीस, राजस्थान का देशांतर विस्तार कितना है? तो राजस्थान का देशांतरीय विस्तार पूर्वी पूर्वी देशांतर में राजस्थान पड़ता है, तो इसलिए इसका विस्तार होगा उनहत्तर डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर से अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य स्थित है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, शेर पर्वत चोटी की ऊंचाई क्या है? तो शेर पर्वत चोटी की ऊंचाई है पंद्रह सौ सत्तानवे मीटर ऊंची चोटी है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी पंद्रह सौ सत्तानवे मीटर। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, राजस्थान के निम्न जिलों में से कौन से एक जिले में अरावली का विस्तार नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी अलवर जिले में अरावली का विस्तार नहीं है। क्वेश्चन नंबर उनचास, फुलवारी की नाल स्थित है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए उदयपुर जिले में फुलवारी की नाल स्थित है। क्वेश्चन नंबर पचास, निम्न निम्नांकित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? घग्गर नदी को मृत नदी भी कहा जाता है, भोराट का फटार है, शेर अरावली की चोटी है, नागफनी अरावली का दर्रा नहीं है। तो इसलिए इसका राइट आंसर होगा, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी नागफनी सुमेलित नहीं है। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये Answer Key आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और अपने जितने क्वेश्चन सही हुए वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर हमें बताएं। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।